तो सबसे पहले Electric Charge है क्या, इसका एक एक्सपेरिमेंट भी है जो आप अपने घर पे भी कर सकते हो, ठीक है। उसका एक एनिमेशन मैंने डाल दिया तो कि आप एक्सपेरिमेंट खुद करके भी देख लो ऐसा होता है या नहीं होता। और ये आपने खुद भी कई बार देखा होगा, स्टैटिक चार्जेस या स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जिसको हम कहते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि मतलब आ, आप कहीं बैठे हो फिर सडनली उठते हो तो you will find कि हाँ आपके थोड़ा सा चार्जेस आ गए, मतलब अगर आपने थोड़ा पीस ऑफ पेपर को तोड़ के रख दिया तो वो थोड़ा सा चिपक जाते हैं। या कॉम वाला एक्सपेरिमेंट जो बचपन से हमने सुना होता है कि अगर आप कॉम करते हो तो कॉम के अंदर चार्जेस प्रोड्यूस हो जाते हैं, पर ऐसा होता क्यों है? सो, उसके पीछे का जो रीजन है पहले उसको आराम आराम से समझेंगे। तो एक Electric Charge है क्या? It's an intrinsic property. जब भी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी आ जाता है उसका मतलब क्या होता है, एक एक्सट्रिंसिक है, एक इंट्रिंसिक है। इंट्रिंसिक मतलब इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टी है एक, ठीक है, इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टी है। ये प्रॉपर्टी आपको पहले समझनी पड़ेगी, then इससे रिलेट होकर कुछ डिपेंडेंट प्रॉपर्टीज आएंगी जो आगे जाके समझेंगे। तो इंट्रिंसिक आई, आई मतलब इसको याद करने का तरीका है इंट्रिंसिक आई, आई मतलब independent property of sub atomic particle due to which these particle experience magnetic and electric field and it denoted by Q। तो Electric Charge किसी का भी डिनोट कर रहे हैं, Q से डिनोट करेंगे, और वो प्रॉपर्टी का मतलब क्या है वो समझ लेंगे। प्रॉपर्टी का मतलब है कि भाई कोई भी पार्टिकल है वो कैसा एक्सपीरियंस कर रहा है, वो कैसा फील कर रहा है, ठीक है। एक प्रॉपर्टी को समझना बहुत जरूरी है। अब कितनी तरह की ऐसी प्रॉपर्टी, कितने तरह के Electric Charge होंगे will understand, but एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको पहले ये दिखाता हूं, then will study. एक ग्लास रॉड लिया, एक सिल्क क्लोथ लो, उसको अगर अच्छे से रगड़ते हैं तो there will be charge produce. Glass rod के अंदर पॉजिटिव चार्ज आएंगे, इसके अंदर नेगेटिव चार्ज आ जाएंगे, ये प्रोड्यूस आएंगे। अगर दोबारा से उसके ऊपर रख दोगे तो चार्ज एक दूसरे से बैलेंस कर लेंगे, बट इसका आगे क्या सिग्निफिकेंस होगा इसको समझेंगे। तो, तो the property by which two bodies get electrified is termed as electric charge. कोई भी दो बॉडी, ठीक है, अभी मतलब सेम चार्जेस होंगे तो क्या इफेक्ट आएगा, अपोजिट चार्ज होंगे क्या इफेक्ट आएगा, will study. But the concept of electric charge is very very simple. It's an independent property जो किसी भी मटेरियल में हो सकती है और दो मटेरियल के इंटरेक्शन से उनमें अलग अलग चार्जेस प्रोड्यूस हो सकते हैं। अब इसके रीजंस क्या होंगे थोड़ा सा और डिटेल में जाके देखेंगे तो will understand, ठीक है। तो उसका नेक्स्ट पार्ट क्या है, basically electric charge is a scalar quantity. इसका मतलब, और ये चीज बहुत कम लोगों को समझ में आता है, जैसे हम स्केलर और वेक्टर की बात करते हैं जो हमने अलग से पढ़ा हुआ है, स्केलर प्रॉपर्टीज क्या होती है, वेक्टर प्रॉपर्टीज क्या होती है। स्केलर क्या होता है, जिसका जो इसका मैग्नीट्यूड तो होता है पर कोई डायरेक्शन नहीं होती, ठीक है, मैग्नीट्यूड है पर डायरेक्शन नहीं। और वेक्टर क्या होता है, इनका मैग्नीट्यूड भी है और उनकी डायरेक्शन भी है। अब आगे जाके हम इलेक्ट्रिक करंट पढ़ते हैं, इलेक्ट्रिक करंट हमें पता चलता है कि सर वो भी इलेक्ट्रिक करंट भी बेसिकली फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही है, मतलब Electric Charge का एक फ्लो ही है। Electric Charge का फ्लो होने के बाद भी मतलब उसकी डायरेक्शन भी फिक्स है सर, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल करंट दिखाया जाता है, उसका मैग्नीट्यूड भी होता है ओम्स लॉ की तरफ से, बट उसको फिर भी स्केलर बोलते हैं। उसकी जो स्टार्टिंग पॉइंट है ना वो यहां से स्टार्ट आता है, कि किसी भी Electric Charge की आप कभी भी डायरेक्शन डिफाइन नहीं कर सकते। आप ये बोल सकते हो Electric Charge स्केलर क्वांटिटी, इसका मैग्नीट्यूड है पर विदाउट एनी डायरेक्शन, और इसकी यूनिट कूलम्ब से थी कि coulomb's law से ही, मैं coulomb's law पे एक बहुत बढ़िया शॉर्ट बनाया जिसमें कूलम्ब्स का एक पूरा एक्सपेरिमेंट दिखाया, इसी एक्सपेरिमेंट को एक सिंपल तरह से समझाने का ट्राई किया है, उसको भी जरूर चेक करना, ठीक है, ऑन दिस चैनल ओनली, ठीक है। तो बेसिकली कितने तरह के चार्जेस होते हैं हमारे, जनरली हम जो बोलते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, एक न्यूट्रल भी आएगा उसको समझेंगे, पर जितने भी टाइप ऑफ चार्जेस होते हैं इनकी कोई डायरेक्शन नहीं होगी। अगर मेरा ये पॉजिटिव चार्ज की कोई डायरेक्शन नहीं है, ये नेगेटिव चार्ज की कोई डायरेक्शन नहीं है, कल इलेक्ट्रॉन्स आएंगे उनकी कोई डायरेक्शन नहीं होगी फ्लो की, वो रैंडमली मूव करेंगे, उनकी कोई डिफाइंड डायरेक्शन नहीं है, वो किसी एक वेक्टर के लॉ को फॉलो नहीं करते।
Keep imbibing. We believe in you.